नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu GK centre पर। मैं राकेश कुमार राय उर्फ चुन्ना आपके लिए लेकर आया हूं झारखंड सामान्य ज्ञान। क्या लेकर आया हूं? झारखंड सामान्य ज्ञान, जिसमें टॉपिक है भूमि संबंधी अधिनियम परिचय। ठीक है, तो चलिए इसमें हम लोग 21 प्रश्न देखेंगे जो बार बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला सवाल आपके स्क्रीन पर कि छोटा नागपुर टेन्योर्स एक्ट कब लागू किया गया? छोटा नागपुर टेन्योर्स एक्ट कब लागू किया गया? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ उनसत्तर, अठारह सौ उनसत्तर, सत्रह सौ उनसत्तर, अठारह सौ नब्बे। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अठारह सौ उनसत्तर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सन अठारह सौ बासठ में किसके नेतृत्व में भूहरी भूमि तथा मजियस भूमि को चिन्हित करने हेतु भूहरी सर्वे प्रारंभ किया गया था? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? आपका ऑप्शन है बापू बाबू राखाल दास हलदर, जयपाल सिंह, बिरसा मुंडा, देवधान देवधान दास सिंह। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, option A Babu Rakhal Das Haldar. Santhal Pargana काश्तकारी अधिनियम कब पारित किया गया? अठारह सौ उनसत्तर, अठारह सौ संतानवे, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ उनपचास कब? तो देखिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी उन्नीस सौ उनपचास। चलिए आगे बढ़ते हैं। झारखंड में किस वर्ष सबसे पहले मालगुजारी व्यवस्था लागू की गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? आपका ऑप्शन है सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ सत्तर, सत्रह सौ पचहत्तर, सत्रह सौ अस्सी। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सत्रह सौ पैंसठ। किस मुगल शासक के समय झारखंड में पहली बार मालगुजारी व्यवस्था लागू की गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? आपका ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अकबर। चलिए दोस्तों, आप देख रहे हैं झारखंड सामान्य ज्ञान झारखंड जी के, जिसमें आप JSSC, JPSC, झारखंड शिक्षक भर्ती, JSSC, CGL, Jharkhand police जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, सबके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है। निम्न में से किस वर्ष रामगढ़ के पहाड़ी क्षेत्रों में अस्थायी बंदोबस्त रेगुलेशन एक्ट लागू किया गया? आपका ऑप्शन है सत्रह सौ इक्यानवे, सत्रह सौ तिरानवे, सत्रह सौ पंचानवे, सत्रह सौ संतानवे। देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सत्रह सौ तिरानवे। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहा है दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। झारखंड में किस वर्ष पहली बार रैयतों के अधिकारों को परिभाषित करते हुए उनकी सुरक्षा का प्रावधान किया गया? आपका ऑप्शन है अठारह सौ तीन, अठारह सौ चौदह, अठारह सौ चौबीस, अठारह सौ सत्ताईस। तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह सौ चौबीस।
चलिए, अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में रांची के आसपास कितने गांवों में भूयरी सर्वे किया गया? आपका ऑप्शन है दो हज़ार चार सौ बिरासी, दो हज़ार पाँच सौ बहत्तर, दो हज़ार सात सौ बारह, दो हज़ार नौ सौ बत्तीस। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका आपका ऑप्शन ए, चौबीस सौ बिरासी, दो हज़ार चार सौ बिरासी। अठारह सौ उनसत्तर में रांची के आसपास के क्षेत्रों में निम्न में से किसके नेतृत्व में भूयरी सर्वे किया गया? विष्णुदास, वैभवदास, राखाल दास राखल दास या रविंद्र दास? देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा राखल दास। पहले भी इस सवाल मैं पूछ चुका हूँ। चुटिया नागपुर क्षेत्र में किस वर्ष छोटा नागपुर पर एवं काश्तकारी प्रक्रिया अधिनियम को लागू किया गया? चुटिया नागपुर क्षेत्र में किस वर्ष छोटा नागपुर एवं काश्तकारी प्रक्रिया अधिनियम को लागू किया गया? तो देखिए इसका राइट ऑप्शन है आपका अठारह सौ उनसत्तर, अठारह सौ उनासी, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ निन्यानवे। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अठारह सौ उनासी। मुंडारी खुट्टी खूंट कट्टीदारी प्रथा को किस वर्ष मान्यता प्रदान की गई? मुंडारी खूंट कट्टीदार प्रथा को किस वर्ष मान्यता प्रदान की गई? 1901, 1903, 1904, 1905। कब? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1903। बिहार भूमि सुधार अधिनियम को किस वर्ष लागू किया गया था? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पैंसठ। देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास। किस वर्ष वैज्ञानिक तरीके से सर्वे कराकर रैयतों एवं जमींदारों को जमीन के आवंटन का कार्य शुरू किया गया? उन्नीस सौ दो ईस्वी, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी, उन्नीस सौ आठ ईस्वी या इनमें कोई नहीं। क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए उन्नीस सौ दो ईस्वी। देखिए दोस्तों, मैं वीडियो को चाहूँ तो लंबा खींच सकता हूँ, एक एक प्रश्न में दो दो मिनट लगा सकता हूँ, लेकिन अगर आप बीस प्रश्न देखिएगा तो सौ एक घंटा लगेगा। उससे अच्छा कि आठ से दस मिनट के अंदर यदि आपको पचास से चालीस, बीस से पच्चीस प्रश्न मिल जा रहा है तो उसमें आपको फ़ायदा ज़्यादा है, आप जल्दी भी देख पाइएगा, समय भी आपका कम लगेगा। चलिए, ब्रिटिश शासनकाल में झारखंड में जमींदारों की नियुक्ति तथा उन्हें पद से हटाने का अधिकार किसे दिया गया था? आपका ऑप्शन है वायसराय को, जिला कलेक्टर को, अनुमंडल पदाधिकारी को, दीवान को। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, जिला कलेक्टर को। दोस्तों एक बात मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोग अगर कमेंट कीजिएगा तो मैं एक फिक्स समय पर आप लोगों के लिए कोर्स अवेलेबल करूंगा जो फ्री में रहेगा, उसका एक भी रुपया आप लोगों को नहीं लगेगा। झारखंड जीके का और फिर सामान्य ज्ञान का अलग-अलग मैं वीडियो बनाऊंगा जिसे मैं फिक्स समय पर डालूंगा, जिससे आपकी तैयारी बेहतर से हो सके। पूरा एनसीईआरटी लेवल पर क्वेश्चन होगा। अगर आपको ये वीडियो एनसीईआरटी लेवल का क्वेश्चन आंसर देखना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा।
चलिए, निम्न में से किस अधिनियम के द्वारा लगान संबंधी विवादों की सुनवाई का अधिकार जिला कलेक्टर के स्थान पर दीवानी अदालतों को दे दिया गया? आपका ऑप्शन है छोटा नागपुर काश्तकारी प्रक्रिया अधिनियम अठारह सौ उनासी द्वारा। दूसरा है छोटा नागपुर भूदृति अधिनियम अठारह सौ उनसत्तर द्वारा। तीसरा है बंगाल काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ संतानवे द्वारा। चौथा है उड़ीसा काश्तकारी अधिनियम द्वारा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, छोटा नागपुर भूदृति अधिनियम अठारह सौ उनसत्तर द्वारा लगान संबंधी विवादों की सुनवाई का अधिकार जिला कलेक्टर के स्थान पर दीवानी अदालतों को दे दिया गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। छोटा नागपुर भूस्वामी एवं काश्तकारी प्रक्रिया अधिनियम को कब लागू किया गया? आपका ऑप्शन है अठारह सौ उनासी में, अठारह सौ संतानवे में, उन्नीस सौ आठ में, उन्नीस सौ उनपचास में। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अठारह सौ उनासी ईस्वी में। निम्न में से कौन एक भूमि सर्वेक्षण से संबंधित है? आपका ऑप्शन है ट्रैवर्स सर्वे, थाकवस्त सर्वे, कैडेस्ट्रल सर्वे, उपरोक्त तीनों। तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उपयुक्त तीनों, यानी ट्रवर्स ट्रवर्स सर्वे, थाकवस्तु सर्वे, कैडेस्ट्रल सर्वे। चलिए आगे देखते हैं। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम से दो वर्ष पूर्व निम्न में से कौन सा भूमि सर्वेक्षण किया गया था? आपका ऑप्शन है ट्रवर्स सर्वे, थाकवस्त सर्वे, कैडेस्ट्रल सर्वे, इनमें कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा कैडेस्ट्रल सर्वे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। छोटा नागपुर में मोजावार सर्वे किस वर्ष प्रारंभ हुआ जिसके अंतर्गत खेवट एवं खतियान का निर्माण किया जाना था? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ तीन, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ ग्यारह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ दो, ऑप्शन ए। झारखंड के भूमि संबंधी कानून टॉपिक चल रहा है दोस्तों। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम के प्रारूप का निर्माण किस वर्ष किया गया? आपका ऑप्शन है उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ तीन, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ ग्यारह। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ तीन। निम्न कथनों में से सही कौन सा है? तो देखिए मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ, आप इसको पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। इसमें एक और दो दोनों सही है। ठीक है, कि किसी भूयरी या मजिया धृत धारण करने वाले व्यक्ति को की जमीन का बेजा कब्जा हरण हो गया हो हो तो उसे पुनः प्रतिष्ठित करने की शक्ति विशिष्ट कमिश्नर के पास है। तो यदि कोई व्यक्ति भूयरी या मजिहस धृतियों पर दावा करता है तो कमिश्नर उसके स्वत्व की जांच और पड़ताल और उसका सीमांकन करेगा। ये दोनों सही है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।